नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल काईरोप्राक्टिक और्थोनियोरोफिजियो में यहां हम आपको स्वास्त और उप्चार से जुड़ी जानकारी देते हैं ताकि आप अपने जीवन को बहतर बना सकें आज हम एक ऐसी स्थिति के बारे में बात करेंगे जो आपका जीवन को बदल सकती है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे साथ ऐसी आवश्यक बातें जो इस बिमारी के बारे में जानना बेहत जरूरी है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए चैनल को सबस्क्राइब करिए और बैल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि आप हमारी नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले पासकें एंकुलाइजिंग स्पॉंटलाइटिस क्या है एंकुलाइजिंग स्पॉंटलाइटिस एक पुरानी सूजन संबंधी बिमारी है जो मुख्य रूप से आपकी रीड को प्रभावित करती है इस एंकुलाइजिंग स्पॉंटलाइटिस को एस के नाम से भी जाना जाता है यह बिमारी आपकी रीड की हड़ियों वर्टीब्रे को आपस में जोड़कर उन्हें कठोर बना देती है जिससे आपकी रीड की लचीला पर कम हो जाता है और आपके चलने फिरने में कठनाई हो जाती है इसके अलावा समय के साथ यह दर्द और असुविधा को बढ़ा सकता है खासकर अगर इसे समय पर उप्चाल नहीं किया गया है तो एंकुलाइजिंग स्पॉंटलाइटिस क्या है इस बिमारी की पीछे का कारण अभी पूरी तरह से समझा नहीं जा सका है लेकिन विशेशग्यों को हमाना है कि यह अनुवैंशिक और परियावरन कारकों का मिश्ण हो सकता है इसका मतलब है कि अगर आपके परिवार में किसी को यह बिमारी है तो आपको भी इसका जोखिम उठाना पड़ सकता है यह बिमारी धीमी गती से शुरू होती है और समय के साथ बढ़ती जाती है इसलिए इसका प्रारंबे गनिदान और उप्चार बेहद ही महतुर्पून है इस बिमारी के शुरुआती चर्णों में लक्षन इतने हलके हो सकते हैं कि आप उन्हें नजन दरास कर सकते हैं लेकिन समय के साथ जैसे जैसे बिमारी बढ़ती है लक्षन और भी कमभीर होते जाते हैं इसकी यह अपने शरीक के संकेतों को समझे और किसी भी असमानेता को नजर अंदास ना करना बहुत ही महतुर्पून हो सकता है जलिए बात करते हैं कि एंकुलाइजिANS पॉन्टलाइजिस के लक्षन क्या है दूसरा मेटू पून बिंदू है कि एंकुलाइजिंग स्पॉन्टलाइजिस के लक्षन इसके प्रमॉक लक्षनों में पीट के निचले हिस्से में दर्ध और जक्रण शामिल है जो खासकर सुभा के समय या लंबे समय तेक एक इस्तिती में रहने पर बढ़ जाती है यह दर्द और जक्रण अकसर धीरे धीरे शुरू होती है और समय के साथ बढ़ती है इसके अलावा इसके और भी कई लक्षण हो सकते हैं जो आपको इससे बिमारी का संकेत दे सकते हैं एंकुलाइजिंग स्पॉंटलाइटिस के लक्षण हर व्यक्ति में अलग-अलग हो सकते हैं लेकिन कुछ सामाने लक्षणों हैं जिनके बारे में आपको जानना काफी जरूरी है इन में शामिल है मोडने में कठिनाई वीड की जकडन के कारण आपका शरीप की गती सिमित हो सकती है आपको अपने शरीप को मोडने में कठिनाई हो सकती है विशेशकर सुभा के समय या आ इस बैमारी के कारण शरीर में सामान भी तकां और कमजोरी महसूस होसकती है आपके शरीर की उरजा कम होसकती है जिससे आप जल्दी ठग जाते हैं उचारंण और दर्थ ज्यएक्साथ मावकर्ण के लग दर्थ Other यहां पीड तक सीपत के पास की हड़ियों को प्रभावित कर सकती है जिससे की गहरी सांस लेने में कठिनाई हो सकती है अगर आपको इन में से कोई भी लक्षन महसूस हो तो बिनादेरी किये चिकित्सक से परामर्श अकरना आवश्चक है जितनी जल्दी इसका निदान और उप्चार शुरू किया एंकुलाइजिंग स्पॉंटलाइटर आम तोर पर 15 वर्ष से 35 वर्ष की उम्र के बीच में शुरू होता है और पुर्शों में ये महिलाओं की तुलना में अधिक पाया जाता है इसके अलावा जिनके परिवार में इस बिमारी का इतिहास रहा है उनके प्रभावित होने की संभावना काफी अधिक हो जाती है इस बिमारी के लिए कुछ जोकिम कारक भी हो सकते हैं जिनमें प्रमुक हैं अनुवैंशिक प्रव्रती अगर आपके परिवार में किसी को एंकुलाइजिंग स्पॉंटलाइटर है तो आपके इस से विक्सित करने की संभावना बढ़ ज आती है यह HLA B27 जीन की उपस्तिती के कारण हो सकता है जो इस बिमारी से जुड़े होने की संभावना को बढ़ा देता है युवा पुरुष यह देखा गया है कि एकॉनलाइटिंग स्पॉंटलाइटर्स युवा पुरुष में अधिक होता है हाला कि महलाएं भी इसे प्र उमर 15 से 35 वर्ष के बीच होती है उनमें इस बिमारी के विक्सित होने की संभावना अधिक हो जाती है इन जो खिमकारकों को जानना आपके लिए बहुत महत्वपून है क्योंकि इस से आपको इस बिमारी के संकेतों और लक्षणों पर ध्यान देने में मदद मिल सकती है चलिए बढ़ते हैं कि इसका निदान कैसे किया जा सकता है चोथी बात ये है कि इसका निदान कैसे कर सकते हैं डॉक्टर इसका निदान आपकी चिकित्सा इतिहास शारिरिक जाच और कुछ विशिष्ट टेस्ट जैसे की एक्सरे और एमराई के मादियम से कर सकते हैं इसके स्पॉंटलाइटिस का निदान अक्सर चनौती पूंड होता है क्योंकि इसके लक्षन अनिस्टितियों के समान हो सकते हैं इसके लिए एक विस्टित चिकितसा इतिहास शारिरिक जाच और कुछ विशेश टेस्ट की आवश्टता होती है चिकितसा इतिहास डॉक्टर सबसे पहले आपका विस्तरित चिकितसा इतिहास जानने की कोशिश करेंगे वे आपसे आपके लक्षनों के बारे में उनके समय और गहनता के बारे में सवाल पूछ सकते हैं शारिलिक जाँच के दौरान डॉक्टर आपकी रीड की लचीलापन और उसकी गती की जाँच करेंगे वे आपकी रीड की हड़ीयों की जाँच करेंगे और यह जानने की कुशिश करेंगे कि कहीं कोई असामान्यता तो नहीं है इमेजजिंग टेस्ट एक्सरे और एमराई का उपयोग आपकी रीड और हड़ीयों के किसी भी रुकसान या बदलाव को देखने के लिए किया जाता है यह डॉक्टर को आपकी इस्तिती की गंभीरता को समझने में मदद करता है बलड टेस्ट, HLA B27 जीन की उपस्तिती की जांच करने के लिए बलड टेस्ट किया जा सकता है इस जीन की उपस्तिती एंकुलाइजिंग स्पॉंटरलाइटिस के जोकिम को बढ़ा सकती है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि सभी HLA B27 पॉजिटिव लोग इस बिमारी से प्रभावित होंगे निदान प्रक्रिया के बाद आपका डॉक्टर आपके लिए एक व्यक्तिकत उप्चार योजना बना सकता है जो आपकी विशेश आवशक्ताओं और लक्षणों पर आधारित होगी पांचों और सबसे महतुपूर्ण बिंदु है इसका उप्चार एंकुलाइजिंग स्पॉंटरलाइटिस का कोई पूर्ण इलाज नहीं है लेकिन इसके लक्षणों को कम करने और बिमारी के बढ़ने को रोकने के लिए विबिन तरीकों का उप्यों किया जा सकता है इनमें शारिदिक व्याया, फिजियो थेरपी, काईरोप्रैक्टिक उप्चार और कुछ दवाईयां शामिल है गंबीर मामलों में सरजरी की भी आवशकता हो सकती है एनकुलाइजिंग स्पोटलैटिस के लिए उप्चार का मुख्य उद्देश दर्द को कम करना लचीला पल बनाए रखना और बिमारी के प्रगती को धीमा करना है उप्चार के विबिन विकल्प इस प्रकार से हैं दवाईयां दर्द और सूजन को कम करने के लिए नौन स्टराइड एंटी इंफलेमेटरी ड्रग्स का उप्योग किया जा सकता है इसके इलावा कुछ मामलों में बायलाजिक्स और डियमार्ड्स डिजीज मौडिफाइंग एंटिरियूमेटिक ड्रग्स का उप्योग भी किया जा सकता है जो रोग की प्रगती को धीमा करने में मदद करते हैं फिजियो थेरपी नियमित फिजियो थेरपी से आपकी रीड़ की लचीलापन और शारेनिक गतीविदी को बनाई रखा जा सकता है फिजियो थेरपिस्ट आपको उन व्यायाओं का सुझाव देंगे जो आपकी रीड़ की हड़ियों को मजबूत करने और जकड़ं को कम करने में मदद करेंगे शारेनिक व्यायाम नियमित व्यायाम आपकी रीड़ की हड़ियों को मजबूत और लचीला बनाई रख सकता है योग और तराकी जैसे व्यायाम विशेश रूप से लाबकारी हो सकते हैं सरजरी कम्भीर मामलों में जब दवाईयां और फिजिटरपी परियाब नहीं होते हैं तो सरजरी के आवशकता हो सकती है यह मुख्य रूप से लीड की हड़ियों के जड़ने और कूलों के बदलने के लिए किया जाता है काईरोप्रेक्टिक उपचार लीड की हड़ियों के सरेखन को ठीक करने और दर्द को कम करने के लिए एक महत्वपून विकल्प हो सकता है कायरुप्रेकٹر आपकी रीड को समायोजित करने के लिए विशेश तक्निकों का उपयोग करते हैं जो रीड की जखडण को कम कर सकता है और आपकी रीड की हड़ियों को लचीला बनाए रखने में मदद कर सकता है ये उपचार ना केवल आपके दर्द को कम करता है बलकि आपकी रीड की गती शीलता को भी बहतर बनाता है उपचार योजना को अपने डॉक्टर की सला के अनुसार नियमे तूप से फॉलो करना बहुत महत्पूर्ण है इस से ना केवल आपके लक्षणों में सुधार होगा बलकि आप एक बहतर जीवन जीने की योगे भी बनेंगे चलिए बात करते हैं जीवन शैली में बदलाव की इस बिमारी के साथ जीने के लिए आपको अपनी जीवन शैली में कुछ बदलाव करने पर सकते हैं जैसे की नियमित वयाम करना, संतुले तहार लेना और सही मुद्रा बनाए रखना, योग और मेडिटेशन भी काफी फायदे मन्द हो सकते हैं एंकुलाइजिंग स्पॉंटरलाइटिस के साथ जीने के लिए आपको कुछ महत्वपून जीवनशैली परिवर्दन अपनाने आवशकता हो सकती है सही मुद्रा हमेशा अपनी रीड की सही स्थित्य को बनाए रखें बैठते समय और खड़े होते समय ये सुनिश्चित करें कि आपकी रीड की हड़ी सीधी हो इससे रीड की हड़ीों पर दबाव कम पड़ेगा और जक्रन को कम भी किया जा सकता है नियमिद व्यायम ना केवल आपके शारिड एक फिटनेस को बनाए रखने में मदद करता है बल्कि ये रीड की लचीला पन को भी बढ़ाता है योग तहराकी और स्ट्रेचिंग एकसराइज आपकी लचीला और मजबूत बनाए रखने में मदद कार साबित होगा संतुले तहार सही आहार लेना आपके स्वास्त के लिए मेहतोपून है सुनिश्चित करें कि आपके आहार में एंटी आकसिडेंट्स, ओमेगा थ्री फैटी एसेर्स और कैल्शिम जैसे पोशक तत्व शामिल हूँ जो सूजन को कम करने और हड़ियों को मजबूत करने में मदद कर सकते हैं योग और मेडिटेशन ना केवल आपके शरीर फिटनेस को बहतर बनाते हैं बलकि आपके मानसिक स्वास्त को भी बनाए रखते हैं यह तनाव को कम करने और मांसिक शान्ती प्राप्ट करने में मदद कर सकते हैं जो इस बिमारी के लक्षणों को प्रबंदित करने में सहायक हो सकते हैं इन जीवन शैली परिवर्थनों को अपना के वर एंकुलाइजिंग स्पॉंटिलाइटिस के लक्षन को नियंद्रित कर सकते हैं बलकि एक स्वस्त और सक्रिय जीवन भी जी सकते हैं चलिए आगे बात करते हैं स्पोर्ट सिस्टम और जाक रुकता इस बिमारी के बाग में बारे में जाक रुक रहना और अपने परिवार और दोस्तों को स्पोर्ट लेना बहुत ही मेतबून है इसके अलावा ऐसे स्पोर्ट स्क्रुप्स में शामिल होना जहां आप अपने अनुभव साज़ा कर सकें भी मददकार साबित हो सकता है एंकुलाइजिंग स्पोर्ट लेटिस जैसी पुराने बिमारियों से जूजना कभी कभी अकेला महसूस करवा सकता है लेकिन अगर आपके पास एक मजबूत सपोर्ट सिस्टम है तो आप इस बिमारी का सामना अधिक मजबूती से कर सकते हैं परिवार और दोस्त आपके सबसे बड़े सही होगी हो सकते हैं उनके साथ अपनी समर्थियाओं को साज़ा कीजिए और उनसे समर्थन मागिए यह एक आपकी मानसिक स्थिती को बहतर बनाए रखने में मदद कर सकता है सपोर्ट ग्रूप्स आजकल कई सपोर्ट ग्रूप्स और ऑनलाइन समुदाए हैं जहां आप अपने जैसे लोगों सिंबल सकते हैं जो इस बिमारी से जूज रहे हैं उनके साथ अपने अनुभव साज़ा करिए और उनसे नई जानकारी और सलाप राप्त करिए जाग रुकता अपने बारे में और इस बिमारी के बारे में जाग रुक रहना बहुत ही महतुपून है जितना अधिक आप इस बिमारी के बारे में जानेंगे उतना ही बहतर आप इसका सामना कर पाएंगे अपने डॉक्टर से नियमित परामश लीजिए और इस बिमारी के नवीन तम शोद और उपचार विकल्पों के बारे में जानकारी प्राप्त कीजिए एक बजबूत सपोर्ट सिस्टम और सही जानकारी के साथ आपना केवल इस बिमारी से लड़ सकते हैं बलकि एक सकारात्मक और स्वस्वश जीवन भी जी सकते हैं तो ये थी सात आवशक बातें जो आपको एंकुलाइजिंग स्पॉंटलाइटिस के बारे में जाननी ही चाहिए उमीद है कि इस वीडियो में आपको मिली जानकारी में काफी आपकी व्रद्दी हुई होगी और अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए और हम उनके जवाब देने की कोशिश करेंगे धन्यवाद और हमें सब्सक्राइब करना ना मुझे